हेलो दोस्तों, आज की हमारी recipe स्वाद और सेहत से भरपूर है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं sanai ke phool की बहुत ही स्वादिष्ट recipe. चावल और रोटी के साथ आप इसे खा सकते हैं। कुछ लोग जानते ही नहीं हैं कि सनई का फूल होता क्या है। तो चलिए खेतों की तरफ चलते हैं और देखते हैं इसका फूल कैसा होता है। तो ये रहा सनई का फूल, ऐसा दिखता है। इसके फूल और कलियों का ही इस्तेमाल होता है, बाकी इसके फल का कोई यूज नहीं होता है, सिर्फ बीज के लिए ही स्टोर किया जाता है। कलियां और फूल दोनों को तोड़ लिया जाता है, सब्जी बनाने के लिए, चोखा बनाने के लिए और पराठे के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसका इस तरीके से पौधा होता है और ये इसके बीज हैं, अभी कच्चे हैं, जब ये पक जाते हैं तो पीले हो जाते हैं और इनके बीज काले होते हैं। तो आप इन्हें स्टोर करके रख सकते हैं अगली फसल के लिए। बाकी इनका बीज तो कुछ भी इस्तेमाल में नहीं आता है, सिर्फ बोने के लिए ही रखा जाता है। गांव में इनके बीजों का इस्तेमाल खाने के लिए बिल्कुल नहीं किया जाता है, सिर्फ कलियों और फूलों का इस्तेमाल ही किया जाता है और लोग सबसे ज़्यादा इसकी सब्जी बना करके खाते हैं और बाकी recipe तो कम ही बनाई जाती हैं। इसकी सब्जी काफ़ी ज़्यादा पौष्टिक होती है और स्वादिष्ट बहुत ज़्यादा लगती है। तो आप खिले हुए फूल या फिर इस तरीके से बंद कलियां भी ले सकते हैं, दोनों से इसकी सब्जी बनाई जाती है। तो इसको बनाने से पहले साफ़ कर लिया जाता है। इसमें जो पतले पतले छोटे से डंठल लगे हुए हैं कलियों और फूलों के साथ में, तो उनको हमने हटा दिया है, इस तरीके से बिल्कुल साफ़ कर लिया है। अब हम इनको अच्छे से धुल लेते हैं, क्योंकि ये फूल हैं तो इनमें चींटियाँ और छोटे-छोटे कीड़े भी हो सकते हैं जो कि अभी दिखाई नहीं दे रहे थे, लेकिन धुलने से अच्छे से साफ़ हो जाएंगे। तो इनको धुलना अच्छे से बहुत ज़रूरी होता है। फूल में वैसे भी काफ़ी सारी चींटियाँ और कीड़े होते हैं छोटे-छोटे से। धुलने से ये काफ़ी ज़्यादा गीली हो गई हैं, तो हम इन्हें जाली वाली छलनी में निकालेंगे ताकि इनका सारा पानी निकल जाए। ये बहुत छोटी-छोटी सी हैं, चाहे फूल हो या कलियां हो, इन्हें काट करके नहीं बनाते हैं, साबुत ही बनाया जाता है। तो इनको अब ऐसे ही रख देंगे, काटना छाटना बिल्कुल नहीं है, बस इनका सारा पानी निकल जाए। जब तक इनसे पानी निकल रहा है हम बाकी दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई में पाँच बड़े चम्मच सरसों का तेल डाला है। इस सब्जी को आप सरसों के तेल में ही बनाइए, गांव में लोग इसे सरसों के तेल में ही बनाते हैं, स्वाद अच्छा आता है। थोड़ा सा लहसुन, हरी मिर्ची और मैंने तड़के में जीरा डाला है। एक आलू लिया है बड़े साइज़ का और इनको मैंने चौकोर टुकड़ों में कट कर लिया है, ना ही ज़्यादा बड़े हैं और ना ही छोटे हैं। जिनके पास फूलों की मात्रा ज़्यादा होती है वह लोग इसमें आलू नहीं डालते हैं। यदि फूल की मात्रा कम है तो आप इसमें आलू डाल सकते हैं। आलू के साथ में भी ये सब्ज़ी स्वादिष्ट लगती है, पर ज़्यादा मात्रा में आलू बिल्कुल ना डालें, तभी आपको फूलों का असली स्वाद मिलेगा, नहीं तो सिर्फ आलू का ही स्वाद आएगा सब्जी में। अब इन्हें हम ऐसे ही छोड़ देते हैं मध्यम आंच पर पकने के लिए।
और हम बाकी दूसरी तैयारी कर लेते हैं। सब्ज़ी के जो मसाले हैं उन्हें देख लेते हैं। एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच जीरा और एक चम्मच राई, लाल मिर्ची और अदरक का एक टुकड़ा लिया है, हल्दी लिया है और इसमें लहसुन की मात्रा थोड़ी ज़्यादा रहती है। और इसमें आप जो सरसों का इस्तेमाल कर रहे हैं वो काली सरसों अगर लेते हैं तो सब्ज़ी का स्वाद ज़्यादा अच्छा आता है और इसमें सरसों ज़रूर डालते हैं लोग। तो यहाँ पर जो हम इसमें लहसुन डाल रहे हैं उसको पूरी तरीके से छीलना नहीं है। इस सब्ज़ी में प्याज नहीं डालते हैं लोग, लेकिन लहसुन की मात्रा ज़्यादा रखते हैं। लहसुन का आगे का और पीछे का पार्ट हम इस तरीके से काट कर हटा देते हैं। जो ऊपर का मोटा वाला छिलका है उसको उतार देते हैं, बाकी जो पतला वाला छिलका है उसे हम रख लेते हैं। आप चाहें तो पूरा छील कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मुझे इस सब्ज़ी में कम छिला हुआ लहसुन ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। सब्ज़ी की खुशबू और स्वाद दोनों बढ़ जाता है, इसीलिए हम इसे ज़्यादा छीलते नहीं हैं। बस इस तरीके से लहसुन को साफ़ कर लेते हैं। ये मसाले हमने साबुत लिए हैं तो हमें इनका पेस्ट बनाना है, जिसके लिए आप इन्हें मिक्सी जार में भी पीस सकते हैं या फिर इस तरह से सिलबट्टे पर पीस कर ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने हल्दी की गांठ को तोड़ लिया है। अब धनिया और जीरा डालेंगे। इनको पीसने में ज़्यादा टाइम लगता है, थोड़े से हार्ड होते हैं तो इन्हें हम पहले पीसेंगे। बाकी मसाले थोड़ा आसानी से पीस जाते हैं तो उनको बाद में डालेंगे। थोड़ा इसमें पानी डालेंगे और अब हम इन्हें पीस लेते हैं। इसमें बहुत अच्छा स्वाद आता है मसालों का। मिक्सी जार में पिसे हुए मसालों का इतना अच्छा स्वाद नहीं आता है। गांव में इसी तरीके से जब सब्ज़ी बनाते हैं लोग तो ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। कम ही मसालों से ज़्यादा स्वादिष्ट सब्ज़ी इसीलिए बनती है क्योंकि ताज़े मसाले पिसे होते हैं, इनकी खुशबू बहुत लाजवाब होती है। अब हम इसमें ये वाले बाकी बचे मसाले डाल देते हैं। अगर इनको साथ में पीसते हैं तो ये बहुत ज़्यादा बारीक पिस जाते हैं। इन्हें हमें थोड़ा सा दरदरा ही रखना है, इसीलिए इन मसालों को बाद में डालते हैं। पहले हम जो मसाले पीसने में टाइम ज़्यादा लगता है उनको डालते हैं, उसके बाद हम सॉफ्ट वाले मसाले डालते हैं क्योंकि इन्हें पीसने में ज़्यादा मेहनत नहीं होती है। बाकी मसालों के साथ में ये ज़्यादा ही पीस जाते हैं। सब्जी का सारा स्वाद आता है इन मसालों से और इन मसालों को जब हम ठीक तरह से बनाते हैं तभी हमारी स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार होती है। अभी हम इन मसालों को पीस रहे हैं तो पीसते हुए ही हमारे किचन में इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, सोच करके ही मुंह में पानी आ रहा है कि इन मसालों से कितनी स्वादिष्ट सब्जी बनेगी। तो यहाँ पर हमने थोड़ी सी काली मिर्च ली है, पहले हम डालना भूल गए थे तो अब हम इन्हें बाद में डाल देते हैं। इन मसालों को अगर सूखा पीसेंगे तो ज़्यादा मेहनत लगती है, लेकिन थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके जब इनको पीसते हैं तो ये बहुत जल्दी पीस करके तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पर सारे मसाले पीस गए हैं। अब हम इन्हें सिलबट्टे पर से हटा लेते हैं। जितना भी बाकी मसाला लगा हुआ है सिलबट्टे पर उसको भी हटा लेंगे।
मिक्सी जार में आप कितना भी कोशिश कर लें, इतने अच्छे मसाले पीसकर नहीं तैयार होते हैं और इतनी अच्छी खुशबू भी नहीं आती है। काफ़ी सारा मसाले का पेस्ट सिल पर लगा हुआ था तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इस तरीके से मसाले को इस पर से हटा लेते हैं। तो ये मसाला खुशबूदार बन कर के तैयार हो गया है सब्ज़ी के लिए। तो चलिए अब इसे रख देते हैं साइड में और हम इधर आलू को भी देख लेते हैं। मध्यम आंच पर आलू फ्राई हो रहे थे, ये फिफ्टी परसेंट लगभग पक चुके हैं। अब हम इसमें बाकी के मसाले डाल देते हैं। एक चम्मच लेंगे बेसन। ज़्यादा बेसन की मात्रा नहीं लेनी है, बस एक ही चम्मच लेना है और इसे तेल में डाल करके भून लेते हैं। हमने इसमें बेसन डाला है और इस समय जो आलू होता है थोड़ा सा मिठास वाला होता है तो आलू की मिठास कम करने के लिए एक छोटी कटोरी मैंने दही लिया है। अगर आप कप से नापेंगे तो ये आधी कप है और दही को इसमें अच्छे से मिलाना है ताकि दही फटे नहीं। आँच को हमने स्लो कर दिया है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा आमचूर पाउडर डाल सकते हैं, पर आमचूर पाउडर से सब्ज़ी में एक अलग ही स्वाद आता है। दही डालने से इसमें अच्छा स्वाद आता है क्योंकि हमने इसमें बेसन का इस्तेमाल किया है। और इसमें एक चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, यदि आप डालना चाहते हैं तो डालें। इससे सब्ज़ी का कलर बहुत अच्छा आता है, इसीलिए हम इस्तेमाल करते हैं। अब इसमें पिसे हुए मसाले डालेंगे। इस सब्ज़ी में यदि आप आलू नहीं डालते हैं तो फिर आपको दही डालने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप आलू डालते हैं तो ही दही डालिएगा। इन मसालों को अब हम तेल छूटने तक भूनेंगे। जब तक इनमें से तेल अलग नहीं होने लगता है तब तक हम इन्हें भूनेंगे। ये थोड़ा सा चिपकता है मसाला कढ़ाई में, लेकिन जब हम इसे लगातार चलाते रहते हैं तो ये अच्छे से छूट जाता है और साथ में भुनता भी रहता है। तो यहाँ पर मसालों को हमने भून लिया है एक मिनट तक। अब इसमें हम डालेंगे सनई का फूल। अभी ये फूल देखने में ज़्यादा लग रहा है, लेकिन पकने पर बहुत ज़्यादा कम हो जाती है सब्ज़ी। अभी ये फूले फूले हरे भरे हैं, इसीलिए थोड़े ज़्यादा लग रहे हैं। पकने के बाद इनकी मात्रा आधी ही रह जाती है। तो मसालों को इस तरीके से छुटा लेंगे और सब्ज़ी को अच्छे से मिला लेते हैं। ये सब्ज़ी आप ज़्यादा गीली भी बना सकते हैं और थोड़ा सूखी भी रख सकते हैं। यहाँ पर हम थोड़ा इसको मसाले से लटपटी बनाने वाले हैं। तो एक कटोरी पानी डाल दिया है और स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल देते हैं। अगर आप ज़्यादा गीली खाना चाहते हैं तो एक कटोरी पानी और डाल सकते हैं। गीली भी अच्छी लगती है, लेकिन हमारे यहाँ मसालों से लटपटी ही पसंद की जाती है तो हमने पानी की मात्रा कम ही रखी है। अब इस सब्ज़ी को हम पाँच मिनट ढककर पकाएँगे मध्यम आंच पर।
बीच में हमने एक दो बार और इसे चेक कर लिया था ताकि नीचे से ये चिपके नहीं। तो लीजिए सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई है और अभी ये देखने में ज़्यादा लग रही थी, अब इसकी मात्रा कम हो गई है। आलू भी पक गया है। आप चाहें तो इसे थोड़ा सा गीली भी बना सकते हैं, लेकिन इस तरीके से मसाले से लटपटी सब्ज़ी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है खाने में, चावल के साथ, रोटी के साथ आप इसे खा सकते हैं। आप इसमें डालना चाहें तो बारीक कटा हुआ हरा धनिया पत्ती डाल सकते हैं, यदि नहीं है तो आप इसके बिना भी इसे खा सकते हैं, बहुत स्वादिष्ट लगती है। sanai ke phool ki sabji हमें चावल के साथ में बहुत ज़्यादा पसंद आती है, इसीलिए हमने इसे चावल के साथ में परोसा है। आप इसे रोटी के साथ में भी खा सकते हैं। सो Friends, हमारी आज की ये sanai ke phool की स्वादिष्ट सब्जी recipe कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। recipe ज़रा सा भी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं इसी तरह की और भी ढेर सारी लाजवाब recipe के साथ। Bye bye.